नहीं, मिर्ची, धनिया, हल्दी, MDH।
असली मसाले सच सच MDH, MDH।
स्वागत ब्रेक के बाद। और जैसा कि हमने कहा था कि अब हम एक बहुत अच्छी खबर दिखाएंगे आपको जो बदले भारत में Women Power से यानी महिला शक्ति से जुड़ी हुई है। कहा जाता था स्काई is the limit. ये सिर्फ कहावत नहीं है, बल्कि बदलते भारत में महिलाओं ने इसे सच कर दिखाया है। भारत सरकार में इस वक्त 22 महिला सचिव हैं और कई मंत्रालयों में तो शीर्ष पद और नीति निर्धारण में भी महिलाओं की बड़ी भूमिका है। मोदी सरकार में शीर्ष पदों पर सुशोभित होकर महिलाएं विकसित भारत के संकल्प को पूरा करने में जुटी हैं। शायद ये यकीन करना मुश्किल है कि 7 राज्यों में मुख्य सचिव महिलाएं हैं, शीर्ष पुलिस अधिकारी महिलाएं हैं। आपको शायद याद होगा कि भारत का जो चंद्रयान 3 का सफल प्रक्षेपण हुआ था और भारत दक्षिणी ध्रुव पर जाने वाला पहला देश बना था, उस चंद्रयान में भी महिला वैज्ञानिकों की भूमिका सबसे ज्यादा थी। PM Modi ने कहा था कि महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण विकास को गति देता है और उन्हें सशक्त बनाने का सबसे प्रभावी तरीका महिलाओं के नेतृत्व वाला विकास का दृष्टिकोण है। ऐसे पर एक खास बातचीत देखिए, फिर करेंगे चर्चा। तो महिलाओं ने किस तरह से अपनी भूमिका निभाई है और जब उनको अवसर दिया गया है महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, उनके नेतृत्व में विकास के लिए, तो किस तरह से वो अपनी बढ़ चढ़कर भूमिका निभा रही हैं, देखिए खास बातचीत।
मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। और आज भारत की हर बेटी के हौसले बुलंद हैं, हर बेटी इस पूरी मजबूत इरादे हैं उसके। आज महिलाएं हमारे देश में हर क्षेत्र में अपना परचम लहरा रही हैं, चाहे बात सरकारी कार्यालय की हो या फिर प्राइवेट कार्यालयों की, हर जगह महिलाएं कंधे से कंधा मिलाकर चल रही हैं। लेकिन इस जगह पर आने में महिलाओं को सालों लगे हैं, मानसिकता को बदला है अपने काम के साथ में और कई सारी चुनौतियों का भी सामना किया है। इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ में कई सारी युवा शक्ति इस वक्त मौजूद है और युवा शक्ति से सीधा बात करेंगे।
अगर बदलाव की बात करें और नारी सशक्तिकरण की हम बात करें तो हम डिफरेंट स्फीयर में देखेंगे, be it political, economical and societal level पे चेंजेस हुए हैं। 106 अमेंडमेंट के uh, तहत विमेन रिजर्वेशन बिल आया है, तो ये एक बड़ी उपलब्धि है पॉलिटिकल स्फीयर में। अगर हम इकोनॉमिकल स्फीयर में भी देखें तो बहुत सारे वेलफेयर पॉलिसीज़ हैं सरकार की, जैसे मुद्रा योजना है, बेटी प, बे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना है। तो इन सारी योजनाओं के तहत और महिलाओं की महिलाओं का सशक्तिकरण की बात की गई है।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो सिर्फ योजनाएं ही नहीं बल्कि अगर केंद्र सरकार में मौजूदा स्थिति की अगर हम बात करें तो सचिव का पद जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि वो पॉलिसी बनाते हैं। और आज की तारीख में बयानवे सचिवों में से बाईस सचिव महिलाएं हैं जो पॉलिसी मेकिंग में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं।
जिस तरह से हम देखेंगे कि कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि भारत में महिलाओं की स्थिति ऐसी नहीं है, पर हम जब देखते हैं ग्राउंड रियलिटी तो इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है, बहुत सीरियस और सेंसिटिव इशू है और इसको गवर्नमेंट बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर रही है और जो जो पे गवर्नमेंट सेक्टर्स है वहाँ पे भी उसको बहुत अच्छी तरह से हैंडल किया जा रहा है।
पेट्रियार्की को देखा जाए तो वीमेंस को बिल्कुल भी चांस नहीं दिया जाता था। गर्ल्स को हमेशा से अगर आप 18 और 20 के हो गए तो बस जल्दी से शादी कर लो। इवन एजुकेशन में तो बिल्कुल भी नहीं, कहीं भी पार्टिसिपेट नहीं करना आपको, सारे जगह बचना है आपको। तो अगर ये अपॉर्चुनिटी मिली है तो मतलब अच्छी बात है।
मेरे पेरेंट्स भी यही कहते हैं कि स्काई इज़ द लिमिट. तो गर्ल्स के लिए आगे जाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो भी प्रॉब्लम्स वो फेस कर रहे हैं वो तभी इस चीज़ को कर पाएंगे जब वो इंडिपेंडेंट होंगे। और आज के टाइम में जितने भी अर्बन देखा जाए, रूरल, रूरल में से इवन ज़्यादा गर्ल्स आगे जा रही हैं। एंड uh, बात की जाए तो रेशो हर जगह मतलब अच्छा है गर्ल्स का। बात ये अवेयरनेस की, तो उनको कितनी अवेयरनेस है, अगर वो अवेयर है तो वो बहुत आगे जा सकते हैं, ऐसा मैं मानती हूँ।
In 2015 when Air Force ने परमानेंट कमीशन किया विमेंस के लिए, women's allowed in combat force, and after 1 year in 2016 we have seen that 3 women, Bhavna Kanth, uh, Avni Chaturvedi and Mohana Singh became the first women, um, combat officer, Air Force officer.
अब जो सरकारें हैं वो सरकार वो ज़्यादा पॉलिसी पे काम कर रही है। मैं आपको मैं यूपी से हूँ, तो मैंने वहाँ पे चीज़ें देखी। पहले वहाँ पे सिक्योरिटी इतनी अच्छी नहीं थी, चीज़ें इतनी अच्छी नहीं थी, तो एटलीस्ट जो पेरेंट्स चाहता था कि उसकी बेटी पढ़ने जाए वो नहीं भेजता था क्योंकि सिक्योरिटी इश्यू होते, होते थे। अब मैं गाँव जाऊँगा तो आपको शायद ही कोई घर बच हो जहाँ पे लड़कियाँ स्कूल ना जाती हों, कॉलेज ना जाती हों, शायद ही कोई हो। तो इन सब चीज़ों को जब तक आप ध्यान में नहीं रखेंगे, जब तक इस आधी आबादी को आप साथ लेके नहीं चलेंगे और फिर ये कल्पना करें कि आ, हम विकसित राष्ट्र बन जाएंगे, तो असंभव सी चीज़ थी। अब चूँकि पॉलिसीज ऐसी आ रही हैं जो महिलाओं को विशेषकर उनके सुरक्षा को लेके, उनके आ, जो भी और प्रॉब्लम्स हैं उनको लेके जो काम कर रहे हैं वो बेहतर, उनको बेहतरी की तरफ लेके जा रही हैं, जिससे उनकी भागीदारी ज़्यादा बढ़ रही है। अब।
असलियत ग्राउंड जीरो पर यही नजर आती है कि आज की तारीख में जो लड़कियां हैं, जो महिलाएं हैं, वाकई सशक्त हो रही हैं। सरकार की पॉलिसीज की बात करें या फिर जो हम सभी की, जो समाज की मानसिकता बदली है उसकी बात करें। कैमरा पर्सन भीम सिंह के साथ कृतिका भारद्वाज, DDNews, दिल्ली।
तो ये आधी आबादी की आवाज आपने सुनी और इस आधी आबादी की आवाज को सुनवाने वाली हमारी संवाददाता कृतिका खुद हमारे साथ इस समय जुड़ गई हैं। कृतिका, एक बात जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमेशा कही थी कि महिलाओं का सशक्तिकरण, ये तो बातें होती रहीं, इस पर बहुत ज्यादा काम हुआ नहीं, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने कही महिलाओं के नेतृत्व में विकास, ये आधी आबादी के नेतृत्व में विकास की जो सोच है वो हर जगह पर अब रंग लाती हुई दिखाई पड़ रही है, क्योंकि सरकार की नीतियों में, कार्यक्रमों में, योजनाओं में महिलाएं सर्वोपरि हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने लालचंद जी, क्योंकि महिलाएं सर्वोपरि थी, हैं और हमेशा रहेंगी, लेकिन इस बात को शायद समझने में हमें कई साल लग गए हैं। महिलाओं को चूल्हा चौका छोड़ करके बाहर ज़मीन पर उतरने के लिए, अपनी बात को रखने के लिए कई सारी चुनौतियों का सामना उन्होंने किया और तब जाकर हम आज यहाँ पर पहुँचे हैं। बेशक हमारा देश आज़ाद उन्नीस सौ सैंतालीस में हो गया था, लेकिन उसके बावजूद भी महिलाओं को, नारी शक्ति को आज़ाद होने में काफ़ी लंबा जो समय है वो तय करना पड़ा, लंबा सफ़र तय करना पड़ा। अगर बात करें शीर्ष अधिकारियों की, तो जैसा कि आपने बताया कि बयानवे में से 22 सचिव जो है वो महिलाएं हैं और सचिव की जो भूमिका है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होती है अपने आप में, क्योंकि वो नीति निर्माण करते हैं, पॉलिसी बनाते हैं और वही पॉलिसी ज़मीनी स्तर पर फिर अमल की जाती हैं।
जी।
ये तो बात रही शीर्ष अधिकारियों की, लेकिन राज्य स्तर पर भी सात मुख्य सचिव ऐसी हैं जो राज्य में अपनी भूमिका निभा रही हैं।
हम्म।
इसके अलावा ये तो बात रही शीर्ष अधिकारियों की, इसके अलावा अगर हम इसरो की बात करें या वैज्ञानिकों की बात करें तो भारत को मंगल और चांद पर पहुंचाने में भी महिलाओं ने अपनी अहम भूमिका निभाई है।
हम्म बिल्कुल।
और साथ ही आप और हम तो जीते जागते उदाहरण है और हम लोग खुद देखते हैं इस बात को कि दूरदर्शन की जो डीजी है, DDNews की डीजी और डीडी नेशनल की डीजी जो है वो भी महिलाएं हैं, तो हम भी महिलाओं के नेतृत्व में ही काम कर रहे हैं यहाँ पे।
हम्म। बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल। एक बात और कृतिका, जिसकी चर्चा इन दिनों बनती है, इसलिए बनती है क्योंकि इस देश में हमारे कुछ नेता जो हैं जाके पूछते रहते हैं कौन जात हो भाई, तो ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार जातियों की पहचान की थी, किसान, गरीब, युवा और महिला।
जी। हम्म।
तो महिलाओं का विकास सच मायने में जिसे कहते हैं सामाजिक न्याय, सच मायने में समेकित विकास, इंक्लूसिव डेवलपमेंट, उस पर अब ठोस काम हो रहा है कृतिका।
बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा आपने, ठोस काम हो रहा है और जो नीतियां हैं वो अमल में लाई जा रही हैं, जो योजनाएं हैं, जो स्कीम्स हैं वो महिलाओं को ध्यान में रखकर बनाई जा रही है, क्योंकि हम एक हमारा लक्ष्य है दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाना और इस विकसित राष्ट्र के संकल्प को पूरा करने के लिए हम आधी आबादी को बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हैं।
हम्म।
और अभी हाल ही में दो दिन पहले भी जब प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र में एक विजुअल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित करते उन्होंने कहा था कि महिलाओं की भूमिका काफ़ी अहम है और इसीलिए काम भी किया जा रहा है।
बिल्कुल।
देखिए कई सारी जो योजनाएं हैं उनको ध्यान में रखते हुए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ है, शौचालय की व्यवस्था, क्योंकि जब स्कूलों में शौचालय नहीं होते थे जिसकी वजह से जो बच्चियां हैं वो स्कूल नहीं जाती थी।
हम्म हम्म। ड्रॉप आउट ज्यादा होता था उस समय। हम्म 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 हम्म
बिल्कुल सही कहा आपने, ड्रॉप ऑफ की जो संख्या थी, जो आंकड़ा था वो काफ़ी ज़्यादा था।
हम्म।
और सिर्फ ये बात हम शीर्ष अधिकारी, शीर्ष लेवल पे नहीं कह रहे, बल्कि अगर हम ज़मीनी स्तर पर देखें तो ज़मीनी स्तर पर जो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं वो भी आगे बढ़ रही हैं।
हर एक लेवल पर इसका फायदा दिखाई पड़ रहा है। ठीक है
स्वयं सहायता समूह हो गया, या इसके अलावा अगर हम देखें तो लखपति दीदी, यानी कि ज़मीनी स्तर पर मजबूत किया जा रहा है महिलाओं को आज।
जी, जी कृतिका, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कम शब्दों में बहुत अच्छी तरह से इस पूरे मुद्दे को समेटा है। बहुत बहुत शुक्रिया कृतिका जुड़ने के लिए। वक्त है अभी एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो।